नमस्कार, मैं हूँ अभिषेक चतुर्वेदी। धर्म कर्म में आपका स्वागत है। बात करते हैं आज के पंचांग की।
बुधवार 22 नवंबर 2023, शुभ विक्रम संवत 2080, संवत्सर का नाम पिंगल, शाके संवत 1945, हिजरी संवत 1445, मुस्लिम मास जमादिउल अव्वल सात, अयन दक्षिणायन ऋतु हेमंत मास कार्तिक पक्ष शुक्ल।
अब आपको बताते हैं आज की तिथि के साथ ही बताते हैं कि ये किस तरह आपके लिए फलदायी होने वाली है।
शुभ तिथि दशमी पूर्णा संज्ञक तिथि रात्रि ग्यारह पाँच तक, तदुपरांत एकादशी नंदा संज्ञक तिथि रहेगी। दशमी व एकादशी तिथियों में यथा आवश्यक समस्त शुभ व मांगलिक कार्य, विवाह, जनेऊ, प्रतिष्ठा, वास्तु गृहारंभ, प्रवेश, यात्रा, देवोत्सव और व्रतोपवास आदि कार्य शुभ व सिद्ध होते हैं।
और अब बात करते हैं नक्षत्रों की। नक्षत्रों का कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहने वाला है, आप पर क्या असर रह सकता है।
नक्षत्र पूर्वा भाद्रपद उग्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र शाम छह सैंतीस तक, तदंतर उत्तरा भाद्रपद ध्रुव व धर्मुख संज्ञक नक्षत्र है। पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में कारीगरी, साहस, कृषि, विद्या, कलादि व जल यंत्र संबंधी कार्य, उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में विवाह, वास्तु तथा अन्य मांगलिक कार्य शुभ व सिद्ध होते हैं।
और अब बताते हैं आज के योग के बारे में। जान लीजिए आज कौन सा विशिष्ट योग है।
योग हर्षण नामक नैसर्गिक शुभ योग दोपहर बाद दो छियालीस तक, तदंतर वज्र नामक नैसर्गिक अशुभ योग है। वज्र नामक योग की प्रथम तीन घटी शुभ कार्यों में तयाजय है। विशिष्ट योग रवि योग नामक दोष समूहनाशक शुभ योग संपूर्ण दिवारात्रि तथा कुमार योग नामक शुभ योग शाम छह सैंतीस तक है। करण तैतिल नामकरण दोपहर बारह सात तक, तदंतर गर्भ वणिजादिक करण क्रमशः है।
अब बात करते हैं आज के व्रतोत्सव, त्योहार और विशेष आयोजनों की।
व्रतोत्सव पंचक तथा राष्ट्रीय मार्गशीर्ष मास प्रारंभ, सूर्य सायन धनु में प्रवेश रात्रि सात तैंतीस पर।
और अब नजर डालते हैं चंद्रमा की स्थिति पर, राहु काल पर और जानते हैं दिशाशूल के बारे में।
चंद्रमा चंद्रमा कुंभ राशि में दोपहर बारह अट्ठावन तक, तदनंतर मीन राशि में होगा। दिशाशूल बुधवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्रमा दोपहर बारह अट्ठावन तक कुंभ राशि में, जिसका वास पश्चिम में तथा इसके बाद मीन राशि के चंद्रमा का वास उत्तर दिशा की यात्रा में सम्मुख होगा। सम्मुख चंद्रमा यात्रा में लाभदायक है। राहु काल मध्यमान से दोपहर बारह बजे से दोपहर बाद एक बजकर तीस मिनट तक राहु काल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
बात करते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए की।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज पूर्वा भाद्रपद नक्षत्रों में दोष युक्त आती आवश्यकता में गृह प्रवेश नक्षत्र तयाजय और उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में विवाह व अन्नप्राशन के शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़ी आज सूर्योदय से प्रातः नौ चौंतीस तक लाभ व अमृत, पूर्वाह्न दस तिरपन से दोपहर बारह तेरह तक शुभ तथा दोपहर बाद दो इक्यावन से सूर्यास्त तक चरवलाभ के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं, जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है। बुधवार को अभिजीत नामक मुहूर्त शुभ कार्यों में वर्जित माना गया है।
आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में भी बताते हैं आपको।
आज जन्म लेने वाले बच्चे या जन्म लेने वाले बच्चों के नाम सो, द, दी, दू, थ, झ आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। दोपहर बारह अट्ठावन तक जन्मे जातकों की जन्म राशि कुंभ व इसके बाद जन्मे जातकों की जन्म राशि मीन है। कुंभ राशि के स्वामी शनि व मीन राशि के स्वामी देवगुरु बृहस्पति हैं। इनका जन्म लोहपात से है। सामान्य रूप से जातक धनी, सुंदर, विद्यावान, गुणी, कलाकार, कुशल, चंचल और कामासक्त होते हैं। इनका भाग्योदय 20-22 वर्ष की आयु के बाद प्रायः हो जाता है। कुंभ राशि वाले जातकों के कार्यक्षेत्रों में कुछ विवाद, नौकरी में अधिकारियों के साथ अनबन पर भूमि लाभ व वाहन सुख प्राप्त होगा।
तो पंचांग, ग्रह, नक्षत्र, चौघड़िया आदि के बारे में जाना आपने। खास ध्यान देने वाली बात यह है कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर भरोसा रखते हैं। ईश्वर से कामना करते हैं कि आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।